तो दोस्तों आज हो गई है 16 अगस्त और जो बड़ी खबरे हैं मुखे समाचार हैं एक एक करके चलेंगे तमाम बहुत बड़ी अपडेट साब तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुचाएंगे इसलिए लगतार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में बने रहिएगा तो अब इस वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करके बेले के आइकन को जरूर दवाएगा दोस्तों और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजेगा जय हिंद जय भारत दरासल दोस्तों पहली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें बिहार ने विपच्छ को जगाया है बीजेपी से मुकाबले के लिए एवियम बनेगा हतियार क्या कुछ है पूरा मामला खबर बताते चलें बिहार में भाजपा जेडियू गडवन्दन तूटने के बाद एक बर फिर विपच्छ में नजदी की बढ़ने लगी है विपच्छी दल अब केंदर की भाजपा सरकार को घेरने के लिए मुद्दा तलास रहे हैं फिलहाल विपच्छ भाजपा को घेरने के लिए पुरान लिया है और दावा किया है कि यहां लोग तंतर के लिए सबसे गंभिर चुनाथी है बताते चले 11 पार्टियों में कॉंग्रेस, CPM, समाजवादी पार्टी, बसपा, CPI, NCP, TRS, RJD, RLD, Welfare Party और सौराज इंडिया सामिल हैं और वही बैठक में इन पार्टियों ने तीन प्र विमर्ज किया है और सर्वसमती से उन प्रस्तावों को पारित किया है और वही खबर निकल के आ रही है कि आगामी दिनों में एक बड़ा यहां पर प्रदर्शन भी देखने को मिल सकता है EVM के खिलाफ यह यहां पर विपच्छी दल अब यहां पर केंदर सरकार को घेरने की तैयारी कर रहे हैं तो अगर आप लोग भी EVM के जरिये वोटिंग का विरोध करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके अपना समर्थन दर्ज करवाईएगा अगली अपडेट की तरह बढ़ते हैं अखिलेश यादा बोले महंगाई और बेरोजगारी चरम पर है प्रेस की आजादी में भी हम पीछे हैं ये काफी चिंता का विशय है खबर बताते चलें आप लोगों को समाजवादी पार्टी के राष्ट्रिय अधेच अखिलेश यादाम ने कहा है कि हमारे लिए चिंता का विशय है कि महंगाई तथा बेरोजगारी चरम सीमा पर है दुनिया के तमाम आकडों को देखें तो स्वास्त प्रेस की आजादी आदमी हमारा तेस काफी पीछे नजर आता है अखिलेश यादाम ने जबरदस तरीके से बीजेपी सरकार को निसाने पर लिया आए और उन्होंने बेरोजगारी और लगतार बढ़ती हुई महंगाई पर काफी चिंता जताई है इसके साथ ही अखिलेश यादाम ने आगे कहा है कि हम भले ही आजादी के 75 साल पूरे होने की खुसी मना रहे हैं लेकिन हमें चिंता भी करनी चाहिए हम चिंता करें कि देश में जाती का भेदभाव आखिर कैसे दुर होगा हम सभी मामलों में गंभीर हो जाएं तो दुनिया में हमारा देश यहाँ पर काफी आगे बढ़ता हुआ नजर आएगा यह यहाँ पर अखिलेश यादब की तरफ से बड़ा बयान आया है और उनका कहना है कि प्रेस की आजादी पूरी तरह से खत्रे में पड़ चुकी है देश के अंदर मीडिया को बोलने की आजादी नहीं रही है इस खबर पे आप लोगों की क्या कुछ राय है अपनी राय कमेंट बॉक्स में बताईएगा जरूर अगली अपडेट बताते चलें राकेश टिकैत ने निकाली है तिरंगा यात्रा बूले सरकार के दिमाग से ट्रेक्टर और तिरंगे को नहीं निकलने देंगे खबर आप लोगों को बताते चलें देश भर में हर घर तिरंगा मोहिम को लेकर के लोगों में जोर्ष दिखा इस बीच ये उपी के मुज़ाफर नगर के किसानों ने महारा ट्रेक्टर महारा तिरंगा रैली निकाली है किसान नेता राकेश टिकायत की अगवाई में यहां रैली निकाली गए जिसमें बड़ी संख्या में किसान सामिल हुए इस दौरान राकेश टिकायत नहीं कहाई कि सरकार के दिमाग से ट्रेक्टर और तिरंगे को कभी भी नहीं निकलने देंगे और वही राकेश टिकैट इस समय केंदर सरकार से खुस नहीं है उन्होंने सरकार पर किसानों के साथ में वादा खिलाफी का भी आरोप लगाया है और ऐसा माना जा रहा है कि वहाँ एक और बड़ा आंदोलन यहाँ पर सुरू कर सकते हैं जो कि यहाँ पर तेस व्यापी आंद किसानों के खिलाब जो सरकार ने वादा खिलाफी की है उसके लिए और जो लगातार भिरोजगारी देश के अंदर बढ़ रही है उसको लेकर के राकेश टिकैट तैयारी कर रहे हैं एक बर फिर से सडक पर उतरने के इस बीच एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं द बसके मौके पर लाल किलेव पर तिरंगा फैराया इस दोरान पियम मोधी ने राश्टर को संबोधित भी किया पियम मोधी ने अपने भाशन के दोरान भाई भतीजावाद और परिवारवाद का जिक्र किया है और वहीं अब पियम के वयान पर कॉंग्रस पार्टी ने बारतिय जन्ता पार्टी का भाई भतीजावाद केवल पियम मोधी ही इस पश्ट कर सकते हैं कि उनका हमला उनके अपने मंत्रियों पर था या उनके बेटों पर हमें नहीं पता कि उन्होंने किस पर हमला किया है लेकिन देश को उमीद थी कि वहाँ पिछले आठ साल का रिक पर एक और बड़ी कबर बताते चलें जरूरत पड़ी तो बीजेपी गुंडा गर्दी का भी सहरा लेगी तेलंगाना बीजेपी के अध्यच का विवादित बयान खबराप लोगों को बताते चलें तेलंगाना बीजेपी के प्रदेश अध्यच बंदी संजय ने कहा है कि TRS के मंतरी और विधायक लाइसेंस प्राप्त गुंडों की तरहें वहवार कर रहे हैं जरूरत पड़ी तो बीजेपी भी गुंडा गर्दी का सहरा लेगी और इनका अब यहाँ पर यहाँ वयान सोसल मीडिया पर वाइरल हो चुका है जिसके बाद लोगों ने भाजपा को जबरतस तरीके से निषाने पर लेना शुरू करतिया है आप लोगों को बताते चलें सोसल मीडिया यूजर्स का कहना है कि यही है भाजपा की असली हकीकत यह लोग सथा से दूर रह नहीं सकते हैं राज्य के अंदर भाजपा की सरकार है नहीं इसलिए भाजपा बौकलाई हुई नजर आ रही है और अब गुंडा गर्दी पर उतरने की बात कर रही है इस बीच एक और बड़ी खबरांप लोगों को बताते चलें मुख्यमंत्री ममता बनर जी बोली उनका सपना ऐसे भारत का निर्मार करना है जहां पर कोई भी भूखा ना रहे पशिमंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर जी ने कहा है कि वहाँ एक ऐसे राष्ट्र का निर्मार करना चाहती है जहां पर कोई भी भूखा ना रहे जहाँ कोई महीला असुरक्षित महसूस ना करे और जहाँ कोई दमनकारी ताकतें लोगों को बाट ना सकें उन्होंने कहा है किस महान राष्टर के लोगों से मेरा बादा है कि मैं अपने सपनों के भारत के लिए हर प्रति दिन प्रियास करूँगी इसके साथ ही उन्होंने यहाँ पर केंदर की मुति सरकार को भी निशाने पर लिया है और उस पर तानासाही करने का आरोप लगाया है और कहा है कि लगातार ये सरकार समाज को बाटने का काम कर रही है ये यहाँ पर मम्ता बनर्ची का बड़ा बयान आया है दोस्तों अगली अपडेट की तरफ चलते हैं रोजगार को लेकर के तेजस्वी यादब का बड़ा बयान कहा बिहार ने मिसाल कायम की है यही बनने जा रहा है असली मुद्दा जी हाँ दोस्तों खबर बताते चलें बिहार के उप मुख्यमंतरी तेजस्वी यादब ने कहा है कि सब चीज पर काम सुरू हो चुका है और सब ने देखा है कि गांधी मैदान से आज़ादी के दिन घोशना नहीं हुई बलकी मोहर लगी है भाजबा के लोगों ने दो साल ब पूकरियां देंगे जिसको बढ़ा करके अब 20 लाग किया जाएगा हम इसके अलावा नए रोजगार बनाने का भी काम करेंगे हम लोग अपने वादे को पूरा कर रहे हैं यहाँ अच्छी बात है कि रोजगार पर चर्चा हो रही है और वहें बिहार के डिप्टे सियम ते यही असली मुद्दा अब यहाँ पर बनने जा रहा है ये तेजस्वी यादब की तरफ से बड़ा बयान आया है इस बीच एक और बड़ी खबर बताते चलें राजिस्थान में दलित बच्चे की पिटाई करने के आरोपी को कड़ी सजा दी जानी चाहिए राहुल गांधी का बड़ा बयान आया है सामने खबर बताते चलें कॉंग्रेस के पूरवध्यच राहुल गांधी ने राजिस्थान के जालोर जिले में सिच्चक की पिटाई से हुई दलित चात्र की मौत की घटना की निंदा करते हुए कि आरोपी को कड़ी से कड़ी सजा दी जानी चाहिए जालोर जिले के सायला थाना इलाके के निजी स्कूल में एक टीचर ने यहाँ पर पानी का एक मटका छूलेने पर नौ वर्षिय दलित बच्चे को पीटा था इसे चात्र की तबियत बिगड गई थी करीब 25 दिन के इलाज के बाद यहाँ पर उसकी एहमदाबाद में मौत हो गई है जिसके बाद राहुल गांधी की तरब से बड़ा बयान आया है और उन्होंने यहाँ पर गहलो सरकार से कहा है कि आरोपी को कड़ी से कड़ी सजा दी जानी चाहिए और सक्त से सक्त कारवाई की जाए इस बीच एक और अपडेट बताते चलें 75 साल पहले देश ने दिखाई थी सच्चाई अहिंसा के रास्ते पर चलने की ताकत राहुल गांधी का बड़ा बयान आप लोगों को बताते चलें आजादी गौरब मार्च के दोरान कॉंग्रस के निता राहुल गांधी ने कहा है कि 75 साल पहले देश ने पूरी दुनिया को सच्चाई और अहिंसा के रास्ते पर चलने की ताकत दिखाई और पार्टी ने सोतंतरता सेनानियों के बलिदान को याद किया है और वहीं अपने सोतंतरता दिवस भाशड में प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी की भाई भतीजावाद और वन्सवाद के बारे में टिपड़ी के बारे में पूछे जाने पर राहुल गांधी ने कहा है कि वहां इन चीजों पर कोई भी टिपड़ी नहीं यह यहाँ पर राहुल गांधी की तरफ से बड़ा बयान सामने निकल के आया है दोस्तों इस समय की आज की सभी बड़ी खबरे थी मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए है यूए एंड वीडिवी के माध्यम से अगर आप लोगों को ये वीडियो पस अभी का बहुत बहुत धन्यवाद